हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम आप लोगों को दिखाने वाले हैं कि जब आपके YouTube channel पर copyright strike आ जाता है तो उसको कैसे रिमूव करना है। हमारे चैनल पर देख सकते हैं वन copyright strike आ गया है, तो उसको कैसे रिमूव करते हैं वो आपको लाइव प्रूफ हम इसमें करके दिखाएंगे। और आपको भी अगर YouTube channel पर copyright strike किसी ने दे दिया है तो उसको कैसे रिमूव करना है वो देखें। और मैं इसमें हंड्रेड परसेंट जेन्युइन और ऑथेंटिक तो तरीका बताऊँगा जिससे कि आप copyright strike को हटा सकते हैं। देख सकते हैं एक्टिव copyright strike हमारे चैनल पर तीन में से एक आ गया है और ये हमारा चैनल का कुछ इस तरह का डैशबोर्ड है। तो मैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो copyright strike है तो इसको कैसे हटाना है। जब आपका चैनल पर भी copyright strike आ जाता है तो काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, क्योंकि आपका और दो कॉपीराइट आने के बाद आपका चैनल जो है परमानेंटली डिलीट कर दिया जाएगा। तो देख सकते हैं यहाँ हमारा ये वीडियो पर कॉपीराइट आया है, जिसमें कि हमारा जो वीडियोस का विजिबिलिटी है उसको रिमूव कर दिया गया है, मोनेटाइजेशन डिसेबल कर दिया गया है और रिस्ट्रिक्शन copyright copyrightclaim है। हम कहते हैं इसमें जीरो पॉइंट मिली सेकेंड ये जो है कॉपीराइट जीरो पॉइंट कुछ सेकंड के लिए ही मतलब वीडियोस दूसरे का ओपन हो गया था। हमने सोचा कि ये काफ़ी आसान होगा, लेकिन copyright strike दे दिया। तो आपका जीरो सेकंड भी दूसरे का कंटेंट नहीं आना चाहिए। देख सकते हैं कुछ इस तरह का हमारा वीडियोस का टाइटल था और जो कि जिस वीडियो पर आया है तो उसका टाइटल था। और यहाँ पर देख सकते हैं मोनेटाइजेशन जो है इनएलिजिबल हो गया है और ये को परमानेंटली इसे डिलीट कर दिया गया है। तो और सब भी वीडियोस है जिस पर copyright strike नहीं आया है तो वो हमारा अपना कंटेंट था, ये भी हमारा ही अपना कंटेंट है, बस इसमें जीरो पॉइंट मिली सेकेंड दूसरे का जो कंटेंट है वो चल गया था, जिसके कारण को ये आ गया। तो हम ये बार-बार यहाँ पर फोकस करने का मतलब ये है कि आपके भी कंटेंट में एक भी सेकंड किसी दूसरे का कंटेंट ऐड होने नहीं दीजिए। क्या फ़ायदा है इतना आप मेहनत करके वीडियोज़ आप बनाते हैं और कोई कॉपीराइट कंटेंट फालतू का दे देता है, तो कोई दिक्कत नहीं है। आपको इसमें आ, मतलब हम आसानी से बताएंगे कि किस तरह से आपका कॉपीराइट कंटेंट हटाना है। और देख सकते हैं आपको इसको एक ईमेल करने के लिए भी बताऊंगा किस तरह से ईमेल करना है। और उसके बाद जो होता है कि किस तरह से वो आपके सेवन डेज के अंदर या दो दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर आपके ईमेल भेजने के जो तौर तरीका होगा उसको देखकर ही आपको जितने दिनों के अंदर होगा वो कर देगा। जो भी अब देखिए क्या होता है, लेकिन हम यहाँ से आपको जो हंड्रेड परसेंट जो तरीका होगा उसको कर लेके करने के लिए बताऊंगा। तो चलिए हम यहाँ पर अपने लैपटॉप का रिफ्रेश भी कर लिया और यहाँ पर हम जो अपना ब्राउज़र है उसको ओपन कर लेते हैं। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपका जो YouTube channel है उसको डेस्कटॉप वो साइट को ओपन कर लेना है। YouTube channel आपका जो है उसको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप अपने YouTube channel को सर्च करते हैं उसके बाद आपको जो क्रिएटर स्टूडियो है, क्रिएटर स्टूडियो ओपन कर लेना है। ये आपको प्रोसेस बता रहा हूँ डेस्कटॉप पे करने के लिए। आप चाहें तो अपना YouTube channel YouTube इसको इस तरह से ओपन कर ले सकते हैं।
उसके बाद जो आपका डेस्कटॉप साइट है उस पर जाके आपको यहाँ से डेस्कटॉप पर, जिसे यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल चैनल का प्रोफाइल आइकॉन होगा उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप चैनल के प्रोफाइल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आप जो है स्विच अकाउंट नहीं, यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करते हैं तो आपका जो यूट्यूब स्टूडियो है वो आपका ओपन होगा। तो यूट्यूब स्टूडियो जब आपका ओपन हो जाएगा, हालांकि यहाँ पर क्या कर दिया हूँ तो अब ओपन हो ही होगा। जैसे ही आपका यूट्यूब स्टूडियो ओपन हो गया है तो अब देख सकते हैं यहाँ पर जो copyright strike वगैरह है, वीडियो भी हमारा देख सकते हैं रिमूव हो गया है, copyright strike है तीन में से। यहाँ से आप इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस एक्टिव copyright strike पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर होता क्या है कि जब आप करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाता है वन copyright strike और आपको किसने भेजा है copyright strike वो भी यहाँ पर दिखा देगा और कॉपीराइट स्कूल भी आप कंप्लीट कर सकते हैं। और ये जब कॉपीराइट कोई भी वीडियो पर आता है तो वो एक्सपायर नाइन्टी डेज़ के नाइन्टी डेज़ के बाद हो जाता है। ऑटोमेटिक स्ट्राइक जो है copyright strike नाइन्टी डेज़ के अंदर होता है। तो हमारा नाइन्टी डेज़ एटीन जनवरी को होने वाला है, तो उससे पहले हमको हटाना है copyright strike. तो यहाँ पर कंप सेलेक्ट एक्शन पर क्लिक करना है, उसके बाद कंप्लेंट पर क्लिक करना है, उसके बाद या आपको जो आपको भेजा, जो आपको copyright strike दिया है तो उसका जो ईमेल आईडी है उसका ईमेल आईडी यहाँ पर आ जाएगा। तो उसको आप ईमेल करना है और इसको ईमेल करके आपको अपना प्रॉब्लम को बताना है कि क्या बात था, क्यों आपको कॉपीराइट दे दिया, और आप उससे सॉरी भी कह सकते हैं कि भाई आपका गलती हो गया। आपको अपना काम निकालना है तो किसी को कहना ही होगा सॉरी, तो सॉरी कहना कोई बड़ी बात नहीं है, कहना ही चाहिए, क्योंकि आपने उसका कंटेंट जीरो भी सेकंड क्यों अपलोड किया, तो आप इसके कहना ही पड़ेगा। और वो सॉरी कह के आप अपना जो ईमेल है काफ़ी अच्छे तरीके से जो तरीका होता है उससे लिख कर आप उसको ईमेल सेंड कीजिएगा। तो चलिए हम अब अगला प्रोसेस में जाते हैं, ईमेल कैसे लिखना है। तो ईमेल जब जीमेल पर जाना है तो जीमेल जब जाना है तो जीमेल को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप जीमेल करते हैं तो आपको ये जीमेल आ गया कि हमको भी उन्होंने जीमेल भेजा, यूट्यूब ने, यूट्यूब की तरफ से एक जीमेल आया है कि देख सकते हैं आपका जो copyright strike आ गया है चैनल पर। तो यहाँ से रिट्रैक्ट करने का कुछ पॉलिसी है, यानी कि जब आप कोई देख सकते हैं retract a claim of copyright infringement, यानी जब आपका कॉपीराइट आ जाता है या कोई भी कॉपीराइट है तो उस पर रिट्रैक्ट करते हैं। If you are submitted take down notice, यानी आप अगर किसी को कॉपीराइट दिए हैं तो ऊपर वाला पढ़ना है। अगर आपको if your content was taken down, अगर आपका कंटेंट यूट्यूब कॉपीराइट आ गया है किसी के लिए, तो आप ये नीचे वाला आर्टिकल को पढ़ सकते हैं। जब आर्टिकल को पढ़िएगा तो उसमें यही बताया जाएगा कि किस तरह से आप सही तरीक़ा से आप अपने YouTube channel को, जो कोई यूट्यूब पर कोई कॉपीराइट आ गया है तो उसको कैसे रिमूव कर सकते हैं। वहाँ पर आपको जो है तरीका बताया रहेगा कि पहले आपको क्या लिखना है, किस तरह से बोलना है।
और क्या ईमेल डालना है और किस तरह से मैसेज करना है और उसका जो अगला जो आपको copyright strike दिया है वो उस पर क्या एक्शन लेगा। तो सिंपली यहाँ पर वही सब लिखा हुआ रहता है, आपको वही पढ़ सकते हैं, अगर चाहें तो पढ़ सकते हैं। और submit a copyright removal request है, यानी यहाँ से आप कॉपीराइट रिमूवल कर सकते हैं। जब ये किसके लिए है, वही जो आपको copyright strike दिया है वही आप यहाँ से कॉपीराइट रिमूवल के रिमूव भी करवा सकता है। जैसे आप देख सकते हैं left menu copyright what happen accept the removal request by email and fax, you can also accept copyright removal request by email and fax, वो उसके लिए बता रहा है। What happen after your submit removal request, तो यहाँ से आपका रिमूव कर दिया जाएगा। तो वही सब यहाँ पर रूल्स एंड रेगुलेशन, बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, आपको जितना समय लगे आप पढ़ें, लेकिन इसको पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है। बस आपको जो वहाँ पर जो ईमेल दिया है उस ईमेल को लेना है और यहाँ पर इस तरह का कुछ ईमेल लिख देना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप कुछ ही सेकंड में देख रहे हैं कि यहाँ पर जो मैंने ईमेल लिखा है तो किस तरह से लिख देना है। जैसे आपका ईमेल है टू रिमूव copyright strike, उसके बाद सर मैडम लिख के this was, यानी हमारा ही गलती था जिसके कारण आपने हमें copyright strike दे दिया और हम इसको अब आगे आपका चैनल का कोई भी वीडियो अपलोड नहीं करेंगे, जो कर दिए हैं उसको हम डिलीट कर देते हैं। अब आपसे भी copyright strike हटा लीजिए, आपका रिश्ता और मेरा रिश्ता ख़त्म, यहीं से यही करना है। और उसके बाद करके आपको जो है copyright strike का जो आ, मैसेज ईमेल कर देना है, उसको ईमेल करना है बस। उसके बाद ईमेल करने के बाद अब उसके ऊपर डिपेंड करता है, उसके अंदर ईमानदारी होगा तो वो डिलीट कर देगा, अगर नहीं करता है तो वो 90 डेज़ के अंदर।